मैं भारत को भारती अता की मानिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगा हूँ जैसे दूरी भुपला बहुत अध्गुत है ऐसे ही एक बहुत अच्छी आउशद है स्वेंपार्गेर। वह भी बहुत अध्गुत है उसका नाम है हड़ा हंदी बहुत अध्गुत है अगर गले का खोई भी इत्रास हो गया है खासी होती है बार बार खासी होती है सर्दी होती है बार बार सर्दी होती है बच्चों को कई बार वो टॉंसलाइटिस हो जाता है दर्द होता है टॉंसल लेक्त, भूलनों के अग साइसाह का उसका, ह्दल्क नेले के दो तरीके आप हडत को गरम पानी में दाल ये के लिए सकते हैं, या गरम दूद में दूद में डूद में ले ले सकते हैं और हडता में गाय का लंत मिला भूलक तो पानी और दूद में लीजिये गरंग करके और या तो बढ़ में या गाय के तूप में लेके सभी रोगों में अदभुत काम हो यह आपको बार बार खांसी आती है बार बार सर्दी होती है जुकाम होता है यह सभी के लिए आउशदी है फ़र्ट बच्चों को तॉंसल की देगे हमेशा के लिए टॉंसिल की तकलीफ खत्म होगी और ज्यादा टॉंसिल की तकलीफ है कुछ बच्चों को तो सूखी हड़क जो होती है पाउडर के रूप में उसको सीधे गले में डाल दीजे अंदर चमच में हड़क अरिए गले के अंदर तक चमच ले जाईए और छ ने में तुम्से घृट का जूद आपयो थे रहे या बच्चों को फशी नहीं आता रंतर विकार और कोई भिकार में आखो जिएक् helping शेब एनел लगाने की जुररत नहीं पोई क्रिम लगा और जिनके शरीर को ये बात को आप गुण्वीरता से और ध्यान से पर मुर्णित दूंगे पूर क्रने तो घ्रख से अच्छी सिंग-प्रूलिय चिक्छी मौहां तो निया थाये दूद में डालके नहीं तो पानी में डालके नहीं को मत में रूद्बे मिलाते। रंड द्रूद रूजे आपका साहब होता जाए। दुनिया में जो काम कभी भी फियर यण लबंवी नहीं कर सकती वो हरद कर से। इतने लेती हैं? वो ही आदा चमच नियमित रूप से लेना पड़ेगा, जादा दिन पर लेना पड़ेगा फेरल लबली तो कुछ नहीं करती मैंने फेरल लबली को लगा के देखा एक बशी को चार साल घगर घगोर की वो बशी अभी बी काली की काली इसलिए फेरल लबली तो कुछ भी नहीं करते हैं यह बगवास है और टीबी में बोगस जाहिए रहा है और महिंगी इतनी आती है फेरल लबली 25 ग्राम 40 रुपई की तो हिसाब निकालेंगे तो 1600 रुपई किलो आती है अभी 1600 रुपई किलो की फेरल लबली लाएं उससे अच पता काश में फ्होड़ा भी निकले तो त्वचा में जलन ओने लगती है इंस लोगों को मेरी मिंद्धि है कि हड़द लगाएं हड़द लगाके आप बाहर निकलिए कभी भी तवचा में जलत नहीं होगी और ऊसे लोग जिनको जीवन में ब्रह्मचरिका पालंद करना है अपने शरीर की शक्ति और वीरे को सुरक्षित रखना हैं, वो नियमित रूप से हड़त खाएं, तो ब्रह्मचरे को बहुत अच्छे से आप पालम कर सकते हैं, और आपके शरीर के वीरे को बहुत अच्छे से सुरक्षित रख सकते हैं, और इसी हड़त का अधुत उप्योग सबसे खतर नाक भी मारी जो किसी ऑशिद्रावश्ट से ठीक नहीं होती है वह जब से ठीक होती है और उसका नाम है cancer है आप महाधी है आपको हड़क अमेरीका में पेटेंट करा लिए अमेरीका सरकार ने हरद पर 33 पेटेंट के लिए और यह सारे पेटेंट हड़त का उपयोग होता है कौन्सी हड़त का होता है अब कौन सी हड़त का अधियर अब काँ अधिया वह सुखी हड़त है पाउडर के रूप में एक ताज हड़त आती है लिली हड़क कहते हैं, आमपा हड़क कहते हैं, ताजा हड़क कहते हैं, जो खेत में से निकल के सीधे आते हैं, उस हड़क की चक्पी बनाएं, उसमें से रस निकलता है, वो रस कैंसर के नूप में काम आता है। कैंसर के किसी भी बरीच को जिसको गले का कैंसर है, पोट का कैंसर है, आहार लगी का कैंसर है, ऐसे किसी भी कैंसर के बरीच को हड़त का रस मत विलाके देंगे, तो कैंसर में बहुत तेज काम करते हैं अभी तक जितनी रिसर्च होई है दुनिया में हड़त पर उन रिसर्च का ये कहना है कि हड़त में कर्क्यूमिन नाम का एक केमिकल है जो कैंसर को ठीक करने की तासत रहता है और ये सिर्फ भारती हरत में ही है, और दुनिया के किसी देश की हरत में नहीं है, पाकिस्तानी हरत में ये नहीं है, बंगला देश हरत में नहीं है, भारती हरत में है, तो हरत आप घर में रखी, ताजा हरत मिले और घर में कोई कैंसर का मरीज हो, तो उसका रस रिकाल के थोड झाल झाल